हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने channel all in one solution in Hindi में। दोस्तों, मैं हूं नीरज आर्य। दोस्तों, आज मैं बताऊंगा आपको महाभारत के एक रहस्यमयी व्यक्तित्व के विषय में, जो विलक्षण व्यक्तित्व है, जिसके जो है महाभारत में पूरे विश्व में इसको याद किया जाता है, क्योंकि महाभारत के जो पात्र हैं पूरी तरह से रहस्यमयी है, जो आप नहीं जानते। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करने पहले आप मैं आपको अनुरोध करूंगा यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी के निशान को दबाएं, जिससे हमारी वीडियो मिलेंगी सबसे पहले सबसे जल्दी। दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आज के पात्र का नाम है महाभारत के संजय। संजय के विषय में बताएंगे हम। संजय एक मनुष्य रहस्यमयी विलक्षण व्यक्तित्व थे, जिनके विषय में आज बताऊंगा आपको। महाभारत युद्ध में संजय के बारे में सभी जानते हैं। संजय के पिता बुनकर थे, इसलिए उन्हें सूत पुत्र माना जाता था। <clears throat> उनके पिता का नाम गावल्यगण था। उन्होंने महर्षि वेदव्यास से दीक्षा लेकर ब्राह्मणत्व ब्राह्मणत्व ग्रहण किया था। वेदादि विद्याओं का अध्ययन करके वे धृतराष्ट्र की राज्यसभा में सम्मानित मंत्री बन गए थे। दोस्तों, आज के दृष्टिकोण से वे टेलीपैथिक विद्या में पारंपरिक थे। टेलीपैथिक दोस्तों होता है कि दूर यदि कोई विदेश में बैठा है तो अपने ध्यान लगाकर जो है बात कर सकते थे, जैसे मोबाइल में बात करते हैं इसी तरीके से। <coughs> उसे टेलीपैथी कहते हैं। गीता का उपदेश दोनों ने सुना टेलीपैथी के माध्यम से, एक अर्जुन और दूसरा संजय। यही नहीं, देवताओं के लिए दुर्लभ एवं विश्व रूप चतुर्भुज रूप का दर्शन भी सिर्फ इन दोनों लोगों ने ही किया था। दोस्तों, संजय अपनी स्पष्टवादिता के लिए प्रसिद्ध थे। वे धृतराष्ट्र को सही सलाह देते रहते थे। एक ओर जहां शकुनी की कुटिलता के बारे में सजग करते थे, तो दूसरी ओर वे दुर्योधन के द्वारा पांडवों के साथ किए जाने वाले असहिष्णु व्यवहार के प्रति धृतराष्ट्र को अवगत कराकर चेताते रहते थे। दोस्तों, वे धृतराष्ट्र के संदेशवाहक भी थे। संजय का दिव्य दृष्टि प्राप्त थी, अतः वे युद्ध क्षेत्र का समस्त दृश्य महल में ही बैठे देख सकते थे और नेत्रहीन धृतराष्ट्र से ने महाभारत युद्ध का प्रत्येक अंश की वाणी उन्हीं के मुंह से सुनी है। दोस्तों, धृतराष्ट्र को युद्ध का सजीव वर्णन सुनाने के लिए ही वेदव्यास मुनि ने संजय को दिव्य दृष्टि प्रदान की थी। महाभारत युद्ध के पश्चात अनेक वर्षों तक संजय युधिष्ठिर के साथ राज्य में रहे। इसके पश्चात धृतराष्ट्र, गांधारी और कुंती साथ उन्होंने भी संन्यास ले लिया था। बाद में धृतराष्ट्र की मृत्यु के बाद वे हिमालय चले गए थे, जहां से वे फिर कभी नहीं लौटे।
<clears throat> दोस्तों, ये थे संजय, जिन्होंने जो है वो दिव्य दृष्टि से सब कुछ देखा था। दोस्तों, आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगी। अब अगले रहस्यमयी वीडियो के साथ मैं आपके सामने प्रस्तुत होऊँगा। तो आपसे विदा लेता हूँ। यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें। यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें, शेयर करें, कमेंट करें। दोस्तों, वीडियो को देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।